दोस्तों नया साल स्टार्ट होने वाला है और मैंने सोचा कि आपको कुछ नई चीज़े और एक्साइटिंग चीज़े और जो वर्ल्ड में काफी गीनी चुनी चीज़े हैं वह आपको इंट्रड्यूस किया जाए तो आज हम स्पेश्यली एक थौट के बेजिस पे एक वीड करने वाले है वर्ल्ड की सबसे महंगी कार के बारे में और इसकी नाम इसका नाम किया इसकी प्राइज क्या इसका परफॉमंस क्या इसका एंजीन लिवल कितना है इसकी टॉप मोस्पीड किया है और इसको कितने पीसिस में और कितने नंबर में मैंनिफेक्चर किया गया है और इसकी inspiration inspiration क्या इसका features क्या है और इसकी top most popular चीज़े क्या है और यह किस वज़ा से world में सबसे महंगी कार है वो सारी चीज़े आज के वीडियो में जानते हैं तो बिना time waste किये start करते हैं आज का वीडियो और आज साम साधे 4 बजे एक new वीडियो आने वाला है जो आपने नही नहीं देखा अभी तक तो लाइव हो चुका होगा जब तक आभी वीडियो देखेंगे तो नहीं देखा तो फटा फट से जाके मेरी चैनल पर जाईए यह हमारे देश के लिए और हमारे लिए काफी घर्व की बात है कि यह सारी चीज़े हमारे देश में होने वाली है तो आप डेफिनेटली वीडियो जाके देखें में उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा तो वहां जाके देख सकते हो और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करो और वहां पर भी आप डायरेक्ट जाके देख सकते हो तो फटा फट से इस वीडियो की information पर आते हैं यानि कि आज हम बात करने वाले है world most expensive car के बारे में यानि कि इसका मैं नाम आपको बता दू तो first of all इसका नाम है यानि कि इसका नाम ही इतना बड़ा है पर इसकी गाड़ी की प्राइस भी उतनी ही बड़ी है यानि कि इसका पूरा नाम मेरे को भी लेने में काफी दिक्कत हो रही है रॉल्स रॉयर्स ला रोज नॉयर ड्रॉप टेल तो फाइनली मैंने बोल दिया क्योंकि मैं एक गटे से ट्रेक्टिस कर रहा हूं कि नाम याद आजाए अल्मोस्ट क्योंकि वीडियो पर काफी अच्छे तरह कि इससे बोल पाए जैसे कि मैंने पहले थोड़ा सा ब्रेकड जो इसको वर्ल्ड मोस्ट एक्सपेंसिव कार बनाती है यहां कि इंडिया की प्राइज में यानिके आई एन आर की करनसी में गिना जाए तो 251.24 करोड और डॉलर में गिना जाए तो 391750 डॉलर में आपको यह पड़ेगी और हम जैसे नॉर्मल लोग होता हो तो यह मिल ही नहीं सकती क्योंकि इसका सिर्फ प्रोडक्शन ही नहीं मैनिफेक्चर भी इतना लोग है क्योंकि यह वर्ल्ड में सिर्फ गीने चुने लोगों के ही पास है इसके बारे में हम आगे बात करेंगे फिर इसके बाद आते है इसकी डिजाइन के बारे में तो इसकी डिजाइन क नाम की डिजाइन है इसकी और इसमें आपको काफी सिमीलर रंग देखने को मिलेगा जो एक रोज का रंग है यानि कि रोज का कलर है जिसका नाम है ब्लैक बैकम वो रोज का नाम है और उससे इंस्पायर होके इस गाड़ी को बनाया गया था और फिर इसके थोड़ा से interior के उपर आते हैं और information के उपर आते हैं यह two-seater है और इसमें low-slang metal roof है फिर इसमें dark finish and a dust theme है तो जो इसको आफी काफी dark side में ले जाती है क्योंकि आप अंधरे में देखोगे तो थोड़ा सा आपको radius और थोड़ा सा blackish थोड़ा सा color ऐसा देखने क को मिल सकता है फिर इसके interior पर आ जाते तो इसके interior को design करने में 1603 handmade लोगों का use किया गया था यानिके 1603 बंदों लोगों के हाथ से इसको बनाया गया है यानिके fully handmade motor car है जो मैंने देखा है जब तक के world में सिर्फ कुछी ऐसी companies है जो अपना interior और काफी सारी कार की चीज़े hand से man build करती है और इसमें काफी सारे ऐसे भी accessories है जो भी fully handmade है तो फिर इसके engine पर आ जाते है जो इसको काफी performance centric और काफी powerful बनाता है तो इसका दी ला रोज नौयर drop tail का और एंजीन है वो twin turbo charge 6.75 liters का एंड 12 volts का है और इसका engine 563 horsepower से चलता है यानि कि इसको performance में गिना जाए तो जीरो से 97 km सिर्फ 4.8 सेकेंड में जाती है जीरो से 100 km की हवर की स्पीड ये सिर्फ 5 सेकेंड के अंदर जा सकते है तो आप समझो कि इसका performance level और इसकी एंजीन की performance centric level कितनी हाई हो आजाते ही इस कार की inspiration के बारे है यानि के जैसे हमने पहले एक रोज को decline किया था वैसे ही इसकी inspiration है romance and the allure of the black backum rose यानि के black backum rose नाम का यानि के एक फूल है जो के एक जिसको आप picture में यहां पर देख सकते हो इसको inspire होके इस गाड़ी का color decide किया गया था और इसी के basis पे यह गाड़ी का नाम है रोल्स रोयर्स रो ला रोज नौयर ड्रॉब टेल फिर उसकी produce पे आजाता है जासे के मैंने बोला के फिर सिर्फ वर्ल्ड में चार पीस बनाए गए जो भी काफी most request की वज़ा से यानि के इस इसका सिर्फ चार ही product product है और चार ही model पूरे वर्ड के अंदर क्योंकि इतनी मह प्न संहेति टरए तो इसके नॉबर काफी लौ होते है इसके फीचर आ जाता है इसके फिर टाइंक टाइंबर है इस फ्रालाइनल है फिर शेशल मैं काफी गवलया है और फिर इलेक्ट्रो ग्लास बड़ेлам इलेक्ट्रो क्रमिक ग्लास यहते मैं कुछ कोछ चिया चीज है ज डिजाइन को इसमें क्राफ्ट किया गया है यानि कि आप समझो के इसमें काफी सारे हैंड마iड जायन्कि 1603 बंदो की महनत से और हेंड की performance से इस काड़ी को बिल्ड किया गया है और काफी इंटिरियर्स को डिजाइन किया है यह सारी चीजे है जो इस गाड़ी को यानि के रोल्स रोयल्स ला रोज नौय ड्रॉप्टेल को वर्ल्ड मोस्ट एक्सपेंसिव बनाती है और इसमें काफी सारे हैंड क्राफ्ट से तो यह सारी चीजें आपको देखकर वाकई में काफी अलग सा डिफ्रेंट सा मैसुस हुआ होगा नॉर्मल गाड़ियों से तो आई होप सो के यह मेरा जो न्यू थॉट है और न्यू जो लाइन अप एरा है जो यह सारी चीजें में नहीं ट्राइक कर रहा हूँ आप सबको पसंद आ रही होगी और कार के रिलेटर और काफी सारी न्यू टेकनोलोजी के रिलेटर में में आपको इंफोनेशन शेयर करता रहूंगा और आपको भी कुछ चाहिए तो मुझे प्लीज कमेंट कीजिए और आई होप सो के आपको यह वीडियो इंफोमेटर और क्रियेटीव से भरा लगा हो तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट कर देना चैनल को सब्सक्राब कर लेना और निवीडियो तो डेफिनियल सब्सक्राब मैं चैनल हम मिलें निवालो वीडियो के साथ तिल देन सी यो टाला बाइबाइब लेस्गो